Hello everyone, once again welcome back to this class, जहाँ पे हम कवर करते हैं कुछ एसएससी में आए हुए रिपीटेड वर्ड्स और वोकेबलरी। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। और आज हम पहुँच चुके हैं वर्ड नंबर 141, that is ambidextrous. देखिए भाई, एम्बीडेक्स्ट्रस का मतलब क्या होता है? आ, एक व्यक्ति जो अपने दोनों हाथ आराम से इस्तेमाल कर सके। जैसे कि आप अपने राइट हैंड से यूज़ कर सकते हैं, साइन कर सकते हो, लेकिन क्या होता है कि आप अपने लेफ्ट हैंड से यूज़ नहीं कर पाते। पर आपने थ्री इडियट मूवी देखी होगी, उसमें उनका प्रिंसिपल दोनों हाथों का सही से इस्तेमाल कर पाता है बुक पढ़ने के लिए। ठीक है, एक ऐसा व्यक्ति जो अपने दोनों हाथों का इस्तेमाल कर सके इक्वली दोनों हाथों से। और फिर ये वही वर्ड है एम्फीबियंस, ये बहुत ही आसान सा वर्ड है, जिसका मतलब क्या होता है, एम्फीबियंस ऐसे ऐसे एनिमल्स होते हैं जो क्या करते हैं भाई, पानी के अंदर रह सकते हैं और ज़मीन पे भी रह सकते हैं। That is called amphibians. Anarchist एक ऐसा व्यक्ति जो बिलीव करता है किसी चीज़ में कि भाई ना तो कोई गवर्नमेंट है ना ही कोई रूल रेगुलेशन है, उसको इन सब चीज़ों से कोई मतलब नहीं है। That is called anarchist. Word number 144, दो वर्ड होते हैं अपैथी और सिंपैथी। अपैथी का मतलब होता है बहुत ही ज़्यादा उदास रहना और अपने दुखों का किसी के साथ वर्णन करना, और वो दूसरा व्यक्ति भी जो है उस चीज़ में इंटरेस्ट नहीं लेता। अपैथी बहुत ही ज़्यादा उदास टाइप रहना। ठीक है। Word number 144, 45, that is archipelago. इसका मतलब क्या होता है, द्वीप, द्वीपों का समूह। जैसे कि हमारा अंडमान एंड निकोबार है, उसमें क्या है, छोटे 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 द्वीप जुड़े हुए हैं और उनका एक बड़ा सा समूह मिलके ही अंडमान एंड निकोबार कहलाता है। तो ये जो छोटे छोटे द्वीप हैं इनको हम वन वर्ड में कह सकते हैं archipelago. Okay, word number 146, that is asylum. ये कुछ ऐसे स्थान होते हैं जहाँ पे जैसे कि अभी जो त्रासदी आ रखी है तो मज़दूरों के लिए कुछ कैंप बनाए जाते हैं जहाँ पे वो लोग रुक सकते हैं, रेस्ट कर सकते हैं कुछ टाइम के लिए, और फिर वहाँ से वो लोग मूव कर सकते हैं। ठीक है, तो इसी तरीके के कुछ, अ, जो कमरे होते हैं वो हॉस्पिटल में भी बने होते हैं, जहाँ पे किन लोगों का इलाज किया जाता है, मेंटल लोगों का इलाज किया जाता है, बहुत लंबे समय से चल रहा होता है उनका इलाज वहाँ पे, जैसे कि सैनिटोरियम। ठीक है, एक प्लेस जहाँ पे हॉस्पिटल के अंदर लोगों को रखा जाता है इलाज करने के लिए। तो इस, इस वर्ड के दो मीनिंग हैं। ठीक है, यहाँ तक दूसरा है और यहाँ तक तो आप दोनों ही एक बार पढ़ लें। Word number 147, that is audible. Audible का मतलब होता है श्राव्य, जिसको आप सुन सको। ठीक है, जो सुनने में आ सके। जैसे आपकी गली में से अगर कोई बाइक निकल के जाती है, कोई कार निकल के जाती है, या मान लीजिए बुलेट निकल के जाती है ना, तो उसकी आवाज़ आप आराम से सुन सकते हैं। या डीजे की आवाज़, डीजे की आवाज़ आप क्या होगी, आपके लिए ऑडिबल होगी, सुनाई देने की योग्य होगी। ठीक है, ओके, एक word number 148 that is authentic. Authentic का मतलब होता है भाई ओरिजिनल, ठीक है, एकदम असली जिसके ऊपर आप भरोसा कर सको। जो बड़ी बड़ी ब्रांडेड चीज़ें होती हैं, जैसे कि कोई जीन्स है ब्रांडेड ज़ारा की या किसी भी कंपनी की, तो उन सब पे ऑथेंटिक लिखा रहता है, ऑथेंटिक छपा रहता है। इसका मतलब क्या होता है कि ये ओरिजिनल है और इस पे आप विश्वास कर सकते हो। असली चीज़ को हम बोलते हैं ऑथेंटिक, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है ऑथेंटिक, इसको आप यूज़ भी कर सकते हैं अपनी डेली वोकैब में भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। Word number 149 that is autobiography. Autobiography में क्या होता है कि दो वर्ड होते हैं, ऑटोबायोग्राफी और बायोग्राफी। ऑटोबायो, ऑटो का मतलब स्वयं, यानी कि मैं अपनी बायोग्राफी अगर खुद ही लिख देता हूँ अपने बारे में, अपने जीवन के वृत्तांत के बारे में, तो वो ऑटो, ऑटोबायोग्राफी कहलाएगी, ठीक है। बट वहीं अगर कोई दोस्त मेरा मेरे बारे में लिखता है कुछ भी, तो वो क्या कहलाएगी, वो बायोग्राफी कहलाएगी, ठीक है। अब देखते हैं वर्ड आज की क्लास का last word, that is blasphemy. ये होता है क्या, इसके भी अर्थ आप आराम से समझिए। दो वर्ड होते हैं ब्लास्फेमी के भी दो मीनिंग होते हैं। एक तो लैंग्वेज, किसी की बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट ना करना, ठीक है, किसी की रिस्पेक्ट ना करना, खुले में गलत काम करना, या फिर क्या हो सकता है किसी के रिलीजन में भी विश्वास ना दिखाना, ये भी ब्लास्फेमी इसका मतलब होता है। या जो किसी के प्रति आप इज्जत देते हो वो भी बहुत कम करना, that is also called blasphemy. ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, 150 और 145, ठीक है। ऑथेंटिक भी ठीक ही है। तो इन सभी वर्ड्स का आप यूज़ कर सकते हैं। स्पोकन में भी you can use these words all, और कॉम्पिटिटिव क्लासेस में तो काम आएगा ही आएगा। So that's all for today. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में। टिल द टाइम, जय हिंद, जय Bharat, stay home, stay safe.